हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नए वीडियो में। आज के हम में बात करने वाले हैं बिहार स्टेनो एएसआई का ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कैसे करेंगे। जी हाँ दोस्तों, बिहार ने स्टेनो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए vacancy को निकाली हुई है। तो मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के साथ एक नया फॉर्म फिलअप करके दिखाऊंगा। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के साथ समझाऊंगा कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करना है, ताकि आपको फॉर्म फिलअप करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड वाले बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लीजिएगा, ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो लाऊं सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो फ्रेंड्स, आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए इस वेबसाइट पे आना होगा। आप देख सकते हैं Bihar public subordinate service commission, ये ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी हुआ था। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पीडीएफ नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा सत्रह पेज का। यहाँ पे लास्ट डेट आप देख सकते हैं तीस मार्च है और चार मार्च यहाँ पे आवेदन शुरू हुआ है। यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी कि इसका सिलेक्शन कैसे होगा, लास्ट डेट कब है, एप्लीकेशन फ़ी क्या है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फॉर्म फिलअप करने यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन स्टेप है, रजिस्ट्रेशन, डिवीजन और यहाँ पे कैंडिडेट्स कॉर्नर, हेल्प, नोटिफिकेशन। यहाँ से भी आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। मात्र तीन सिंपल स्टेप है, आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाएं और ध्यानपूर्वक देखें ताकि आपको फॉर्म फिलअप करने में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। यहाँ पे आपको क्लिक करनी है रजिस्ट्रेशन वाले बटन पे और उसके बाद से यहाँ पे आपको कुछ नोटिफिकेशन मिल जाएगा, इंस्ट्रक्शन, इसको आपको पढ़ लेनी है। अगर आप नहीं पढ़ पाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप इस वीडियो को फॉलो करें, आप अवश्य सीख जाएंगे कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करनी है। तो फ्रेंड्स, अब आपको यहाँ पे देख सकते हैं बताया जा रहा है कैसे कैसे फॉर्म फिलअप करनी है। यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी बताया गया, आप देख सकते हैं एज लिमिट बताया गया। आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, टिक कर लेना है दोनों को और प्रोसीड टू रजिस्ट्रेशन बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे टाइप ऑफ रजिस्ट्रेशन आपको ध्यान देनी है। तीन टैब दिख रहा है आपको, direct recruitment, ex serviceman, employees of Bihar government. तो दोस्तों, ये तीनों में से आपको कौन सा चूज करना है। अगर आप फ्रेश कैंडिडेट्स हैं तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट करेंगे, अगर आप गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं तो आप नीचे वाले ग्रीन वाले बटन पर क्लिक करेंगे, एक्स सर्विसमैन है, आप रिटायर्ड हैं तो आप यहाँ पे दो नंबर बटन पे क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ पे फ्रेश कर रहा हूँ, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट पे क्लिक करूँगा क्योंकि यहाँ पे जो बंदा है ना कोई एक्स सर्विसमैन है और ना ही वो गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है, बिहार गवर्नमेंट का। अब आपको यहाँ पर अपना first name, last name, middle name भरना है, नेशनलिटी चूज करनी है, उसके बाद से अपना मोबाइल नंबर फिल करनी है। उसके बाद से फ्रेंड्स आप देख सकते हैं नीचे में अपना ईमेल आईडी भरना है जो कि सही सही ईमेल आईडी हो और यूनिक हो, जो आपका यूज में हो, ठीक है। उसके बाद से पूछ रहा है डोमिसाइल ऑफ बिहार स्टेट, अगर है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। फ्रेंड्स अदर स्टेट के भी यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, नो डाउट, ठीक है ना। अब आपको अपना कैटेगरी चूज करना है, general, S C, S T, B C, E B C, तो आप अपने अनुसार कैटेगरी चूज करेंगे। जेंडर आपको चूज करना है, उसके बाद से डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे चूज करनी है, जो कि इस तरह से आपको ड्रॉप डाउन में से आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स नीचे आपको पूछा जा रहा है are you physically challenged, क्या आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, तो यहाँ पे यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। उसके बाद से हिंदी टाइपिंग आती है, यस करना है, इंग्लिश टाइपिंग आती है, यस करना है।
और यहाँ पे शॉर्ट हैंड आपको हिंदी में लिया जाएगा। पूछ रहा है are you proficient in Hindi shorthand. तो फ्रेंड्स यहाँ पे स्टेनो की फॉर्म vacancy है तो आपको यस दोनों पे करना है और तीनों पे आपको यस कर लेनी है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद से यहाँ पे प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है सिंपल में। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम इसको फिलअप करके और आगे का प्रोसेस आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे फिल कर लिया है, अब यहाँ पे करेंगे प्रोसीड। तो जैसे यहाँ पे प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये प्रोसीड हो जाएगा और ये रजिस्ट्रेशन का प्रीव्यू आ जाएगा। आपको क्या करना है, इसको मिलाने हैं, क्या आपने जो भी फॉर्म फिलअप किया है सब चीज़ सही है कि नहीं है। उसके बाद से यहाँ टिक करनी है। उसके बाद से यहाँ पर आपका कैप्चा भरना है, जैसे जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है वैसे वैसे आपको यहाँ पे लिख देनी है। उसके बाद से मेक पेमेंट वाले बटन पे क्लिक करना है। फ्रेंड्स यहाँ पे पहले ही स्टेप में आपको रजिस्ट्रेशन करना है और पेमेंट करना है, तो इस चीज़ का ध्यान रहे। आप जो भी फॉर्म फिलअप करें यहाँ पे आप सोच समझ के भरें, नोटिफिकेशन पढ़ लें, देख लें, जान बूझ लें, तभी आप इस फॉर्म को फिलअप करें। ठीक है ना फ्रेंड्स, यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता टेन प्लस टू मांगी गई है और शॉर्ट हैंड भी यहाँ पे मांगा गया है। तो आप इस फॉर्म को पीडीएफ को पढ़ लें, उसके बाद से ही फॉर्म फिलअप करें। दोस्तों अगर आप सब चीज़ सही है तो यहाँ पे आप मेक पेमेंट करेंगे, अदरवाइज यहाँ पे एडिट एप्लीकेशन डिटेल्स पे क्लिक करके एडिट भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे ओके करना है, अगेन ओके करना है। उसके बाद से क्या करना है फ्रेंड्स, आपको डायरेक्टली यहाँ पे पेमेंट मोड पे चले जाएंगे। आप net banking, debit card, credit card, भीम यूपीआई से भी आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है पेमेंट करने का। मैं यहाँ पे इंटरनेट Banking चूज करूँगा और यहाँ पे पेमेंट करूँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे इंटरनेट Banking का इस्तेमाल करके और यहाँ पे सात सौ रुपये का यहाँ पे अमाउंट को पे करूँगा। फ्रेंड्स नेट Banking से पेमेंट करने पे यहाँ पे ग्यारह रुपये अस्सी पैसे कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस कटेंगे। यहाँ पे लॉगिन आ गया, मैं यहाँ पे अपने एस बी आई का लॉगिन कर रहा हूँ, कंफर्म कर रहा हूँ। उसके बाद अगेन कंफर्म करूँगा। अब यहाँ पे मेरे को सिक्योरिटी पिन आ जाएगा, यानी मेरे मोबाइल पे ओ टी पी चला जाएगा और मैं यहाँ पे ओ टी पी डालूंगा और कंफर्म करूँगा तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट मेरा पेमेंट हो जाएगा। तो आप सिंपली इस तरह से कर लें। तो मैंने यहाँ पे ओ टी पी फिल कर दिया, कंफर्म भी कर दिया, यहाँ पे पेमेंट हो चुका है। अब ये ऑटोमेटिक दस सेकेंड बाद रीडायरेक्ट हो जाएगा उसी वेबसाइट पे, आप वेट कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे चला जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे जैसे ही पेमेंट करेंगे आप उसी पेज पे चले जाएंगे और यहाँ पे देख सकते हैं your registration is इतना और यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। इसके बाद से आगे का प्रोसेस मैं आपको समझा दूँ, ये आप डिटेल्स मिला लेंगे, यहाँ पे इसको प्रिंट आउट भी कर लेंगे। यहाँ पे लिख रहा है फ्रेंड्स your registration ID और you have successfully filled the registration form and payment has been received. तो यहाँ पे पेमेंट रिसीव कर लिया गया है, आपका ईमेल आईडी पे भी यहाँ पे कंफर्मेशन भेज दिया गया है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे प्रिंट जरूर कर लेंगे। अब यहाँ पे करेंगे proceed to fill application form, okay पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक और टैब ओपन होगा और यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद से डिक्लेरेशन क्लिक करना है, प्रोसीड टू फिल पे क्लिक कर रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, थोड़ा सा वीडियो फास्ट हो रहा है बट नो प्रॉब्लम, आप वीडियो को पुश करके देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पे अपना फादर नेम, मदर नेम, उसके बाद से मैरिटल स्टेटस, मतलब आप शादी हैं कि अनमैरिड हैं, ये आपको चूज करना है। आइडेंटिफिकेशन कार्ड आपको चूज करना है, voter ID card, driving licence, PAN card, ठीक है ना, पासपोर्ट है, राशन कार्ड है, बर्थ सर्टिफिकेट है, इसमें से कोई भी आप चूज करके उसका कार्ड नंबर आप यहाँ पे आइडेंटिटी कार्ड नंबर यहाँ पे फिल कर लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद से यहाँ पे आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क्स यानी आपकी बॉडी में क्या पहचान है, मतलब आपके मोल हो सकते हैं, कोई कटा फुटा हो सकता है, तो आप जो बॉडी में पहचान है वहाँ पे फिल कर लेंगे। उसके बाद से पूछ रहा है are you ward of freedom fighter, अगर है तो यस करेंगे, यस करेंगे तो कुछ डिटेल्स पूछेगा, आपको भर लेनी है, अदरवाइज यहाँ पे नो करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो उसके बाद से आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपको फिल करनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू मांगा गया है और स्टेनो शॉर्ट हैंड मांगा गया है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद से कंप्यूटर नॉलेज भी मांगा गया है, तो आप यहाँ पे फिल कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पे मैट्रिक का स्कूल नेम या इंस्टीट्यूट नेम या यूनिवर्सिटी नेम क्या है वो यहाँ पे आप लिखेंगे। उसके बाद से पासिंग सर्टिफिकेट नंबर आपके मार्कशीट पे मिल जाएगा, वहाँ पे आप देख के फिल कर सकते हैं। उसके बाद से आपका पासिंग ईयर क्या है, डेट मंथ और ईयर आपके मार्कशीट पे ही दिख जाएगा नीचे पे, तो आप यहाँ पे अपने मार्कशीट के अनुसार यहाँ पे सब चीज़ आप फिल कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। उसी तरह आपको टेन प्लस टू भरना है। उसके बाद से डिप्लोमा कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी डीसीए का डिटेल्स आप फिल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए मैं इसे फटाफट फिल कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सब चीज़ फिल कर लिया है जैसे कि मैंने आपको बताया, और यहाँ पे मैं लास्ट स्टेप फिल कर रहा हूँ डीसीए जो मेरे पास है उसका डिटेल्स। अगर आपके पास ग्रेजुएशन है जैसे बीसीए, बीकॉम या बीबीए है तो आप भरें, पीजी है तो भी भरें, आपको कुछ ज़रूर फ़ायदा होगा। अगर नहीं है तो उसको छोड़ दें, ठीक है ना। उसके बाद आपको अपना एड्रेस डिटेल्स फिल करना है, परमानेंट एड्रेस क्या है, पोस्ट ऑफिस स्टेट आपको चूज करना है, उसके बाद से डिस्ट्रिक्ट चूज करनी है, उसके बाद से आपको अपना pin code, area pin code इसको बोलते हैं, आप यहाँ पे फिल करेंगे। अगर आपका दोनों एड्रेस सेम है, परमानेंट और करस्पेंडेंस एड्रेस, तो यहाँ पे यस करेंगे तो सेम सेम यहाँ पे लिख देगा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद से आपको यहाँ पे कुछ डिक्लेरेशन ऑफ क्रिमिनल केसेस के बारे में आपको बताना है। तो मैंने इसको पढ़ा और इस नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद से मैंने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे कोई भी यस करने लायक नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप सबको यहाँ पे नो नो कर देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। आप चाहें तो यहाँ पे इस डिक्लेरेशन को पढ़ सकते हैं और आप अपने अनुसार यस भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे सबको नो करूँगा। उसके बाद से यहाँ पे फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करनी है और उसके बाद से हिंदी सिग्नेचर, उसके बाद से इंग्लिश सिग्नेचर आपको यहाँ पे अपलोड करनी है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं फोटो अपलोड करने के, यहाँ पे देख सकते हैं दो मंथ ओल्ड नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद से फाइल साइज जेपीजी होना चाहिए, गुड क्वालिटी का क्लियर फोटो होना चाहिए और यहाँ पे ब्लैक कलर ग्लासेस के साथ यहाँ पे आप फोटो खिंचवा के न अपलोड करें, यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है, ठीक है फ्रेंड्स। पच्चीस के बी से कम ही आपका फोटो साइज होना चाहिए जो अपलोड करेंगे। उसके बाद से इंग्लिश सिग्नेचर और हिंदी सिग्नेचर यहाँ पे बताया गया दोस्तों ब्लैंक इंक के साथ आपका सिग्नेचर होना चाहिए व्हाइट पेपर पे, ठीक है ना। और इसका साइज जेपीजी और 25 के बी से कम होना चाहिए। तो फोटो अपलोड करना बहुत ही आसान है, आप आंख बंद करके यहाँ पे फोटो अपलोड करेंगे। इंस्ट्रक्शन को एक बार जरूर पढ़िएगा फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो ब्लैक इंक से आपको सिग्नेचर होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद से जहाँ भी मेरा फोटो है कंप्यूटर पे वो वहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ। जैसे कि मैंने पिक्चर में रखा हुआ है, तो जिस बंदे का मेरे को फॉर्म फिलअप किया उसका मैंने यहाँ पे फ़ोटो रखा है, मैंने यहाँ पे चूज कर लिया, देख सकते हैं फोटो अपलोड हो गया। उसी तरह मैं सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड कर लूँगा। यहाँ पे इंग्लिश सिग्नेचर मेरे को अपलोड करना है तो मैंने चूज कर लिया। उसके बाद से हिंदी सिग्नेचर मैं यहाँ पे चूज करूँगा। फ्रेंड्स ब्लैक इंक से ही आप फोटो सिग्नेचर करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद से मैं करूँगा यहाँ पे प्रोसीड।
तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे करते हैं प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे क्या होगा, प्रीव्यू पेज आ जाएगा। आपको क्या करनी है, एक बार अच्छे से मिला लेनी है कि आपने जो भी फॉर्म फिलअप किया सही है कि गलत है, ठीक है ना। उसके बाद से इसको टिक करेंगे और जो भी कैप्चा लिखा हुआ है आप एक बार इसको भरेंगे। भरने के बाद से सबमिट वाले एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे। अगर कोई मिस्टेक हो तो एडिट डिटेल्स पे क्लिक करके आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है ना। सबमिट कर देंगे तो उसके बाद से कोई चांस नहीं है कि आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे सबमिट करने से पहले आप एक बार हो, दो बार हो, तीन बार, चार बार आप एक बार मिला लेंगे, ठीक है ना। जो भी यहाँ पे आपने डिटेल्स फिल किए हुए हैं आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो वीडियो आपको पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा, आप लाइक करना भूल जाते हैं। मैं यहाँ पे करूँगा सबमिट एप्लीकेशन, ओके, अगेन मैं यहाँ पे ओके करूँगा। उसके बाद से देख सकते हैं यहाँ पे फॉर्म मेरा फिलअप हो चुका है फाइनली, और यहाँ पे लिख दिया application form is provisionally submitted, registration number यहाँ पे दिखा रहा है। अब यहाँ पे आपको प्रिंट आउट करके सुरक्षित इसको रख लेनी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आपको फॉर्म को फिलअप करनी है। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, सजेशन दें हमें, और वीडियो एक बार लाइक जरूर करें दोस्तों, अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, नई vacancy के साथ, नए job के साथ। इसी तरह प्यार दुलार देते रहे फ्रेंड्स। हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।